नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना YouTube चैनल the village में। तो दोस्तों, सुपौल अररिया नई रेल लाइन के लिए टेंडर का वर्क जो है वो पूरा हो चुका है। सुपौल के सांसद दिलेश्वर कामत ने रेल लाइन को धरातल पर उतारने का के लिए जो है रेल बोर्ड को सूची सौंपी है और ये सूची जो है उन्नीस नई योजनाओं की सूची है। तो इसमें दो तीन जो अहम चीज़ है उसी को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो पे बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं, जिसमें कि प्रतापगंज में भी रेक पॉइंट बनाने की बात जो है यहाँ पर कही जा रही है और साथ ही साथ ललितग्राम में जो टर्निंग पॉइंट है उसको भी सीधा करने की बात यहाँ पर कही गई है। तो फॉरबिसगंज और दरभंगा वाली जो लाइन है, जैसे कि फॉरबिसगंज सहरसा वाली लाइन है, उसी में से जो है सरायगढ़ से दरभंगा के लिए निकलती है। तो फॉरबिसगंज और दरभंगा वाली जो लाइन है उससे कई सारी ट्रेनों की मांग भी इन्होंने रखी है, जैसे कि डिब्रूगढ़ गुवाहाटी और साथ ही साथ और भी कई सारे एक्सप्रेस ट्रेन है जिसको भाया फॉरबिसगंज दरभंगा होते हुए इन्होंने करने की मांग की गई है। हालांकि इस पर अभी ट्रेन चालू नहीं हुआ है, सीआरएस भी नहीं हुआ है। फिलहाल जो है ये मांग उन्होंने रख दी है, जिसमें जिससे इस क्षेत्र की जनता को जो है राजधानी ट्रेन का भी लाभ मिल सके। और साथ ही साथ प्रतापगंज रेलवे स्टेशन पर जो है रेक पॉइंट निर्माण करने के लिए भी जल्द आवश्यक कार्रवाई करने की उन्होंने बात कही। और सुपौल अररिया और गलगलिया जो रेल परियोजना है उसका कार्य जो है प्रगति पर है। इसके लिए रेल प्रशासन को धन्यवाद देते हुए उन्होंने कहा कि सुपौल से पिपरा और पिपरा से त्रिवेणीगंज तक का टेंडर हो चुका है। त्रिवेणीगंज से अररिया ज़मीन अधिग्रहण का कार्य जो है वो प्रगति पर है और इसके लिए जो है इसकी प्रक्रिया वो जल्द पूरी की जाएगी। और दरभंगा फॉरबिसगंज रेलखंड का काफ़ी बड़ा हिस्सा सुपौल लोकसभा क्षेत्र से गुजरता है। इसके लिए इस रेलखंड में भविष्य में महत्व देने के लिए ललितग्राम में वाईलेग प्रस्तावित है और नक्शा भी बन चुका है, जिसकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और उसका निर्माण जल्द कराने की इन्होंने मांग की है। आप ये देख लीजिए किस तरह से फॉरबिसगंज से जो लाइन को सीधी करने की नक्शा जो है तैयार हुआ है। इस पर मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो बना चुका है, लेकिन अभी भी आपको फिर से बता देता हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर किस तरह से बिना ललितग्राम गए सीधी जो है ये सरायगढ़ और दरभंगा की तरफ चली जाएगी। और ये लाइन सीधी होने के बाद जो भी ट्रेनें हैं, जैसे कि राजधानी है और भी एक्सप्रेस ट्रेन है, उसका समय भी बचेगा और जो है इंजन वापस जो है पीछे की तरफ नहीं लगाना पड़ेगा। तो इससे जो है रेल सफ़र और भी आसान होगा। और saraigadh darbhanga रेलखंड पर जो विद्युतीकरण का काम चल रहा है उसको भी प्राथमिकता देते हुए इन्होंने इन सूची में दर्ज किया है और इसको जल्दी पूरा करने का जो है यहाँ पर मांग इन्होंने की है। तो ये एक अच्छी पहल और अच्छी मांग है। तो देखना होगा क्या होता है आने वाले समय में, ये देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हम मिलते हैं आपसे किसी और अपडेट के साथ, तब तक देखते रहिए the village YouTube channel.